आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हमसे पूछा गया है कि pericycle जो कि लेटरल रूट्स को राइज देता है, ये किसका बना हुआ होता है? अगर किसी भी प्लांट की हम ANATOMY को देखते हैं तो सबसे बाहर की जो आउटरमोस्ट लेयर होती है उसको एपिडर्मिस का नाम दिया जाता है। एपिडर्मिस के बाद अंदर जाएँगे तो हमें मल्टीपल लेयर्स वाला कॉर्टेक्स मिलता है और कॉर्टेक्स के अंदर का जो हिस्सा होता है उसको हम pericycle कहते हैं। अब कौन से प्लांट की बात हो रही है और इसके कौन से हिस्से की बात हो रही है, इसके बेसिस पे pericycle की कॉम्पोजिशन वैरी करती है। लेकिन यहाँ पर लेटरल रूट्स की हम बात कर रहे थे, तो लेटरल रूट्स रूट्स में से कब निकल कर आती हैं? जनरली ये प्लांट्स की जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होती है, यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जब वो मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसमें हम देखेंगे कि कई सारे प्लांट्स में स्पेशली जो एक्वेटिक टाइप के होते हैं उनमें इस तरह की उनके पास रूट की मॉडिफिकेशन होती है जो प्लांट की प्रोपेगेशन के लिए है, यानी जो मेन रूट होती है उसमें से हम कह सकते हैं लेटरल रूट्स या लेटरल ब्रांचेस निकल कर आ जाती हैं रूट की, और फिर ये जैसे जैसे ग्रो करती हैं तो नए प्लांट्स की ये फॉर्मेशन करती जाती हैं। कई सारे ऐसे इन्वेजिव वीड्स हैं जिनमें इस तरह की हाई रेट पे लेटरल रूट्स की ग्रोथ की वजह से वो तेज़ी से फिनोमिनल रेट पर मल्टीप्लाई करते हैं और वाटर बॉडीज को कवर करते हैं। तो यहाँ पर pericycle किसका बना हुआ होता है, इसके लिए एपिब्लेमा हम सही आंसर मार्क कर देंगे, क्योंकि एपिब्लेमा हम देखते हैं कि एपिडर्मिस को रिप्लेस करने वाला, या हम कह सकते हैं जो एक्वेटिक या सबमर्ज्ड टाइप के प्लांट्स होते हैं जो पानी के नीचे रहते हैं, उनमें हमें एपिडर्मिस की जगह पर ये एपिब्लेमा मिलता है जो कि एब्जॉर्प्शन में बहुत काम आता है। और इसी तरह के एपिब्लेमा से जो हमारे एक्वेटिक प्लांट्स हैं जो इस तरह से लेटरल रूट्स बनाते हैं उनका pericycle बना हुआ होगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि अगर ऑप्शन ए देखें मेरिस्टेमेटिक हमें दिया हुआ है, तो pericycle से क्योंकि ये लेटरल रूट्स अराइज हो रही हैं, यहाँ पर कोई कैम्बियम इन्वॉल्व नहीं है, इसीलिए मेरिस्टेमेटिक हमारा सही आंसर नहीं होगा। जहाँ पर भी कैम्बियम होता है उसको हम मेरिस्टेमेटिक कह सकते हैं, जबकि फेलोडर्म और फेलोजेन ये दोनों हमारे कॉर्क के साथ रिलेटेड टर्म्स हैं जो कि हमें रूट्स में नहीं स्टेम में मिलता है। कॉर्क कैम्बियम को हम फेलोजन का नाम देते हैं जो कि एक तरह का सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, और फेलोडर्म हम किसी भी प्लांट के सेकेंडरी कॉर्टेक्स को कहते हैं जो कि बनता है कॉर्क कैम्बियम के द्वारा अंदर की तरफ डिफ्रेंशिएट किए गए सेल्स से। तो यहाँ पर फेलोडर्म सेकेंडरी कॉर्टेक्स हो गया और फेलोजन हो गया कॉर्क कैम्बियम, जो कि हमें शूट में मिलेगा, रूट में नहीं। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू भी यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं है, कैम्बियम की हम बात नहीं कर रहे थे। pericycle जो लेटरल रूट्स बनाता है वो ऑप्शन बी एपिब्लेमा की हेल्प से बनाता है, जो कि सबमर्ज्ड प्लांट्स में पाया जाने वाला एक तरह का एपिडर्मिस है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।